Hello my dear friends, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं second chapter of earthquake resistant building construction, जिसमें हम कवर करेंगे traditionally built constructions in India, modes of failure of structure, structure कितने टाइप से फेल होता है, जैसे out of plane failure, in plane failure, connection failure, diaphragm failure, failure due to opening in walls, pounding and non structural component failure. इन सभी टॉपिक को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे काफ़ी क्वेश्चन आपके बनते हैं, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे और आप अच्छे नंबर स्कोर कर पाएंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल civil engineering chapterwise को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इनका बेनिफिट ले सकें। इन वीडियो को आप अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इन वीडियोज़ का बेनिफिट उठा सकें। Traditionally built construction in India. India में जो ट्रेडिशन है यहाँ का, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जब कोई घर बनता है, कोई बिल्डिंग बनती है, तो उसमें यूज़ क्या-क्या होता है। स्टोन्स, पत्थर यूज होते हैं, ब्रिक्स, ईंटें, टिम्बर, मड, कंक्रीट ब्लॉक्स। तो मोस्टली हमारा ये चार पांच चीज़ें उसमें यूज होते हैं किसी भी घर को बनाने में। जैसे आप इस फिगर में देख सकते हैं, ये एक ट्रेडिशनली कंस्ट्रक्टेड घर है जिसमें ज़्यादा कुछ डिज़ाइन के अकॉर्डिंग इसमें नहीं किया गया है, कोई भी इसमें डिज़ाइन स्पेसिफिकेशंस इसमें यूज़ नहीं की गई है। सिंपल सोबर जो हमारा कंस्ट्रक्शन होता है वो यहाँ पे किया गया है। ओके, अब earthquake का इस स्ट्रक्चर पे क्या इफेक्ट पड़ता है तो वो हमें समझना है इस चैप्टर में। ओके, अब हम देखते हैं behaviour of masonry construction during earthquake. तो earthquake जब आता है तो उसका हमारे घर पे क्या असर होता है तो वो हम समझेंगे। जनरली हमारा जो घर होता है वो तीन कंपोनेंट से मिलके बना हुआ होता है। फर्स्ट हमारी होती है रूफ, जो कि छत होती है, आप फिगर में देख सकते हैं ये हमारी छत है, ठीक है। फिर है वाल्स, जो कि हमारी दीवारें होती हैं। फिर है फाउंडेशन, जो कि हमारी नींव होती है। तो इन्हीं तीन चीज़ों से मेन हमारा स्ट्रक्चर बना हुआ होता है। ओके, अब इस पे क्या इफेक्ट पड़ता है हमारे earthquake का, वो हम स्टडी करेंगे। जैसे during an earthquake the ground shakes in all three directions but horizontal vibration are most damaging.
to masonry building. Okay, जब earthquake आता है, भूकंप यहाँ पे आता है, तो जो बिल्डिंग है ये वाइब्रेट करती है तीनों डायरेक्शन में, ठीक है, यानी कि X axis, Y axis, Z axis, तीनों एक्सिस में ये वाइब्रेट करती है। बट जो हॉरिजॉन्टल इसका मूवमेंट होता है, ठीक है, हिलती है जो बिल्डिंग, वो सबसे ज़्यादा डेंजरस, सबसे ज़्यादा डैमेजिंग होता है, ठीक है। These horizontal vibration result in large horizontal inertia forces. Okay, inertia force क्या होता है ये आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो एक एग्जांपल के थ्रू मैं बता देता हूँ। जैसे आप किसी बस में ट्रेवल कर रहे हैं और बस स्पीड में है, एकदम से अगर ब्रेक लगाते हैं तो आप क्या होता है आपके साथ, आप थोड़े से आगे झुकते हैं, ठीक है, आप आगे जाने की कोशिश होती है, एकदम सडन आपको जो झटका लगता है वो आपको आगे भेजता है, ठीक है। ऐसे ही अगर बस रुकी हुई होती है तो एकदम से अगर बस चलती है तो आपको जो झटका लगा वो पीछे की तरफ आपको लेके जाएगा। तो ये होता है जड़त्व का नियम, ठीक है, जिसमें हम जिस पोजीशन में रहते हैं वो उसी में रहने की कोशिश करता है। अगर एकदम से उसको चेंज किया जाए, मोशन को चेंज किया जाए तो उसमें झटका लगता है, ठीक है, तो वही होता है हमारा इनर्शिया फोर्स। ओके, जैसे ये घर है, इस घर में अगर हम बात करें, अगर earthquake यहाँ पे आया तो ये बिल्डिंग यहाँ पे ऐसे रहने की कोशिश करती है, बट ये ऐसे हो जाएगी एकदम से अगर झटका लगा इस पर, तो ये मूव करेगी, वाइब्रेट करेगी, जिससे ये डैमेज हो सकती है, ठीक है। These horizontal forces are transferred to walls और columns from the roof and then to the foundation and finally to the soil. तो जो ये भूकंप आता है तो इसकी वजह से ये जो हमारा स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर पे इसका क्या इफेक्ट होता है ये आप देखिए। जैसे हम इसकी बात करें तो ये जब छत पे इसका इफेक्ट होता है इनर्शिया फोर्स का, जब भूकंप आता है तो इनर्शिया फोर्स या earthquake फोर्स आप कह सकते हैं, इसका इफेक्ट हमारी छत से स्टार्ट होता है। छत से ये हमारी दीवारों पे आता है, दीवारों से ये फाउंडेशन पे आता है और फाउंडेशन से ये नीचे ज़मीन में चला जाता है, ठीक है। तो ऐसे ये ट्रांसफ़र होता है। The inertia force act opposite to the direction of earthquake motion. Okay, ये earthquake की जो डायरेक्शन है उसके अपोजिट में ये काम करता है। जैसे earthquake हमारा इस तरफ ये लगा हुआ है, आप देख सकते हैं डायरेक्शन, तो बिल्डिंग हमारी है ये इनर्शिया की वजह से इस तरफ आने की कोशिश करेगी। जैसे आप स्पीड में जा रही है बस और एकदम से ब्रेक लगता है तो आप आगे गिरते हैं, तो वही इसमें भी है, एकदम से ये बिल्डिंग को इस तरफ करेगा तो आप पीछे आगे गिरेंगे, ठीक है।
Thus at any instant some walls of building are parallel and some are at transverse to the direction of ground motion causes due to earthquake. तो जो हमारी दीवारें पैरेलल होती है डायरेक्शन में और कुछ हमारी ट्रांसवर्स होती है डायरेक्शन में, तो उन पे इफेक्ट क्या होता है वो हम देखेंगे आगे। ये देखिए failure of mechanism of masonry buildings. तो जितने भी हमारे मोड्स ऑफ failure हैं वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। ओके, जैसे फर्स्ट हमारा है आउट ऑफ plane failure, फिर है in plane failure, connection failure, diaphragm failure, failure due to opening in walls, pounding and non structural component failure. इन सभी को हम एक एक करके अच्छे से डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट हमारा आता है out of plane failure. Okay, out of plane failure का क्या मतलब है? जैसे आप ये देख रखते हैं earthquake की ये डायरेक्शन है, earthquake की वेव्स इस डायरेक्शन में आ रही है। ओके, तो जो ये हमारी दीवार है ये इनर्शिया फोर्स की वजह से पीछे की तरफ आने की कोशिश करेगी, पीछे की तरफ आके गिरेगी। ठीक है, push in the plane of the wall, तो इस तरफ इस पे झटका लगेगा। ठीक है, ये है हमारी ट्रांसवर्स जब सॉरी जब पैरेलल डायरेक्शन में है। ठीक है, इसी डायरेक्शन में हमारी जब दीवार है, बट अगर जब ट्रांसवर्स डायरेक्शन में है, यानी कि इस डायरेक्शन में हमारा earthquake है, तो क्या होगा, ये टर्न हो जाएगी, यानी कि पलट जाएगी दीवार। जिस तरफ से earthquake आया है, यानी कि इस तरफ से earthquake आया है, तो उसी डायरेक्शन में दीवार गिर जाएगी, इसको झटका लगेगा और ये पीछे की तरफ वापस गिर जाएगी, तो जो कि इनर्शिया फोर्स की वजह से होता है। ठीक है, अब ये जो दीवारें हैं, ये अगर earthquake आता है तो इसमें क्रैक्स बहुत कम आते हैं और ये पूरा स्ट्रक्चर, पूरी की पूरी दीवार गिर जाती है। तो ये जो failure होता है स्ट्रक्चर का, इसको आउट ऑफ plane failure बोला जाता है। ठीक है, जिसमें प्लेन के बाहर failure होता है। ठीक है, यानी कि ये पूरी की पूरी दीवार ही गिर जाएगी आपकी। ठीक है, पूरी की पूरी ये दीवार ही ओवरटर्न हो जाएगी, यानी कि पलट जाएगी। ठीक है, तो ये जो है आउट ऑफ plane failure इसको बोला जाता है। जैसे आप इसके बारे में देखें, let us again consider the wall as shown in figure below. तो ये जो फिगर है हमने इसको देखा, the wall is in transverse to the direction of motion. तो जो ट्रांसवर्स डायरेक्शन में है ये वाली is subjected to inertia force, earthquake force perpendicular to its plane. तो ये परपेंडिकुलर फोर्स इस पे एक्ट कर रहा है। These force tend to overturn और bend the wall as shown in figure.
तो ये जो फोर्स है ये इसको बेंड करने की या फिर ओवरटर्न करने की, पलटने की कोशिश करता है। As wall has very less resistance in direction due to small depth, thus wall will collapse easily due to overturning. Okay, क्योंकि ये जो earthquake फोर्स इस पे लग रहा है ये इसको बेंड करने की और ओवरटर्न करने की यानी कि पलटने की कोशिश करता है, और हमारी जो दीवार होती है ये टेंशन में काफ़ी कमज़ोर होती है, तो इसलिए ये टूट जाती है, बेंड होने की बजाय ये टूट जाती है। ओके, तो ये इसमें समझाया गया है। अब आप देख सकते हैं जैसे ये फिगर है, इसमें एक तरफ की दीवार है जो घर की दीवार वो पूरी की पूरी डैमेज हो चुकी है, इस तरफ गिर चुकी है। यहाँ पर भी आप देखेंगे कि एक तरफ की दीवार है बिल्डिंग की, वो पूरी की पूरी डैमेज हो चुकी है, गिर चुकी है। तो ये जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ही हमारा एक पूरी पूरी दीवार गिर जाती है एक तरफ की बिल्डिंग की, तो वो हमारा होता है out of plane failure. Okay, अब देखते हैं इसमें और, masonry is very weak in tension and hence it cracks. ठीक है, टेंशन में काफ़ी कमज़ोर होती है हमारी दीवारें, जो ब्रिक मैसनरी की हो या स्टोन मैसनरी की हो, तो इसलिए वो टूट जाती है। ठीक है, this cracking can lead to full और partially collapse of the wall. तो ये जो कोलैप्स कर सकती हैं इसको पूरा का पूरा स्ट्रक्चर या फिर पार्शली कुछ पार्ट उसका ये गिरा सकती हैं, ये cracks. These types of failure are called out out of plane failure. तो इन्हीं टाइप के फेलियर को हम आउट ऑफ plane failure बोलते हैं। Okay, this type of failure features, तो इस टाइप के फेलियर जो फीचर्स होते हैं, first vertical cracks in the corner of wall and at T junction. तो जहाँ पे टी जंक्शन हो दीवार का और जहाँ पे कॉर्नर हो तो वहाँ पे वर्टिकल क्रैक्स इसकी वजह से आ जाते हैं। ओके, फिर है cracks at inlet and top of pier. ठीक है, जो पियर है उसके टॉप पे और इनलेट पे यहाँ पे भी क्रैक्स आ सकते हैं। Cracks at the level of roof, तो जहाँ पे लेवल का लेवल होता है रूफ का तो वहाँ पर भी क्रैक्स आ सकते हैं। पीलिंग ऑफ मैसनरी, मैसनरी है उसमें से पीलिंग हो सकती है, यानी कि उसमें से कुछ मलबा बाहर गिर सकता है। फिर है कोलैप्स, कोलैप्स आपको पता है ये पूरा का पूरा और पार्सल भी ये स्ट्रक्चर गिर सकता है, जो हमारी दीवार है आधी भी गिर सकती है और पूरी की पूरी दीवार भी ये गिर सकती है। ओके, तो ये इसके फीचर्स थे हमारे आउट ऑफ plane failure के। अब है जब आउट ऑफ प्लेन की बात होती है, जैसे आप देख सकते हैं ये दीवार है हमारी थिक दीवार, मोटाई है इसकी, थिकनेस है, और ये है हमारी थिन दीवार, थिन वॉल है। ठीक है, जब इस पे earthquake का असर होता है, earthquake इस डायरेक्शन में है, ठीक है, तो ये इजीली ओवरटर्न हो सकती है। ठीक है, पतली दीवार जल्दी गिर सकती है एज कंपेयर टू मोटी दीवार। ठीक है, ऐसे ही इसमें यह बताया गया है अगर दीवार हमारी लंबी है, ठीक है, तो भी ये जल्दी गिर सकती है, जल्दी ये पलट सकती है as compare to short wall, ठीक है। तो ये भी इसमें बताया गया है। The tendency of wall to overturn when pushed in the perpendicular direction is increased with length of the wall. तो, तो इसमें यह बताया गया है जैसे जैसे दीवार की लेंथ बढ़ती है तो उसी प्रोपोर्शन में ये ओवरटर्न होने की इसकी पॉसिबिलिटी भी बढ़ जाती है, ठीक है। Long unsupported length means easier collapse, ठीक है। लंबी और बिना सपोर्ट के अगर लेंथ है दीवार की तो उसका मतलब है ईजियर कोलैप्स, तो उसमें कोलैप्स भी इतना ही जल्दी हो सकता है। Similar tall and slender walls are easily overturn during earthquake motion. तो जब earthquake आता है तो लंबी और पतली दीवारें भी जल्दी गिर सकती हैं, तो ये इसमें बताया गया है। Thus the tendency of wall to overturn can be reduced by limiting its length to thickness और हाइट टू थिकनेस रेशियो। तो हमें इसकी जो लेंथ टू थिकनेस रेशो है उसको कम करना होता है और हाइट टू थिकनेस रेशो को भी मैनेज करना होता है ताकि ये ओवरटर्न ना हो, पलटे ना दीवारें, ठीक है। तो ये इसमें बताया गया है। अब नेक्स्ट आता है हमारा इन plane failure. तो इसमें भी यही आप एग्जाम्पल लीजिए दीवारों का, जिसमें डायरेक्शन earthquake की इस तरफ है और इसमें शियर फोर्स एक्ट कर रहा है, इसमें बेंडिंग और फ्लेक्सरल जो फोर्स है वो एक्ट कर रहा है। तो इसकी वजह से जब इसमें ओवरटर्न या बेंडिंग ना हो बट क्रैक्स आ जाएं, ठीक है, क्रैक्स आ जाएं, ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर डैमेज ना हो और इसमें क्रैक्स आ जाएं, तो ये होता है हमारा इन plane failure, ठीक है, इन plane failure. अब देखिए और अच्छे से समझते हैं इसको। ये देखिए, जब इसमें स्ट्रक्चर में earthquake आया तो ये पूरे की पूरी दीवार कोलैप्स नहीं की, ठीक है, तो ये इसमें क्रैक आ गया, बीच में क्रैक आ गया, तो ये जो है failure, ये इन plane failure है, ठीक है, प्लेन के अंदर में ही ये फेल हो रहा है। ऐसे ही जो दीवार है ये टिल्ट कर जाती है बट पूरी की पूरी ये कोलैप्स नहीं करती और बीच में क्रैक्स भी आ जाते हैं, ठीक है, तो ये भी हमारा इन plane failure है। ऐसे ही आप देख सकते हैं ये डायगोनल क्रैकिंग इसमें आ चुकी है, तो ये भी हमारा इन plane failure है। इसमें पूरा का पूरा स्ट्रक्चर डैमेज नहीं होता बट इसमें क्रैक्स आ जाते हैं और कुछ मटेरियल बाहर गिर भी सकता है, ठीक है। अब इसके फीचर्स क्या हैं? Diagonal tension cracks in short pier between opening. तो ओपनिंग के पास और पियर के पास यहाँ पे डायगोनल क्रैक्स आ सकते हैं, Okay, vertical cracks at wall intersection, तो जहाँ पे दो दीवारें इंटरसेक्ट कर रही हों तो वहाँ पे वर्टिकल क्रैक्स आ सकते हैं। फिर है स्पेलिंग ऑफ मटेरियल, स्पेलिंग होता है टूट फूट, मटेरियल की टूट फूट उसमें हो सकती है। फिर है क्रशिंग ऑफ कॉर्नर्स, तो कॉर्नर्स इसमें है वो क्रश हो सकते हैं। Okay, separation and expulsion of the corner of two walls, ठीक है, दो दीवारों के कॉर्नर सेपरेट हो सकते हैं, अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो ये इसमें बताया गया है जब इन plane failure हो। अब आता है Connection failure, ठीक है, Connection failure, जब चारों दीवारों का कनेक्शन एक दूसरे से अच्छा नहीं होता तो earthquake की वजह से वो क्या होती हैं, वो दीवारें टूट जाती हैं। जैसे इस फिगर में आप देख सकते हैं earthquake की डायरेक्शन ये है हमारी, ठीक है, तो इस डायरेक्शन में ये आप देख सकते हैं तो इस दीवार पे दीवार जो बी है और ये भी हमारी दीवार बी है, तो इस पे बेंडिंग होती है, यानी कि इस पे फ्लेक्सरल स्ट्रेस अप्लाई होता है, तो ये ओवरटर्न करने की कोशिश करती है, यानी कि पलटने की कोशिश करेंगी। और जो दीवारें ट्रांसवर्स डायरेक्शन में है, जैसे ये और एक ये वाल ए, तो ये हमेशा शियर स्ट्रेस की वजह से ट्रांसवर्स डायरेक्शन में ये गिरने की कोशिश करती हैं, ठीक है। तो ये जो failure होता है इसमें कनेक्शंस एक दूसरे के साथ प्रॉपर नहीं होते दीवारों के, तो ये failure हमारा Connection failure कहा जाता है, ठीक है। अगर Connection failure से इसको बचाना है तो हमें इसके जॉइंट्स को काफ़ी ज़्यादा मजबूत रखना होता है, प्रॉपर इसमें बॉन्डिंग करनी होती है, जिसकी वजह से ये earthquake में डैमेज ना हो और ये दीवारें एक दूसरे से अलग ना हो और हमारा जो स्ट्रक्चर है वो एक बॉक्स की तरह बिहेव करे और ये earthquake से बच सकता है, ठीक है। ये देखिए पुअरली कनेक्टेड वाल्स, जो इसमें कनेक्शन है काफ़ी पुअर है और ये प्रॉपरली कनेक्टेड वाल्स हैं, ठीक है, जिसमें पूरा स्ट्रक्चर एक बॉक्स की तरह बिहेव करता है और इस पे earthquake का असर बहुत ही कम होता है। फिर है Connection failure की अब definition. Let's consider the wall A and B, जो हमने पीछे अभी फिगर में देखी है, together as shown in figure below, जो हमने पिछली फिगर में देखी है तो वही ये लिखा है below. For the given direction of earthquake shaking, earthquake जब आता है उसमें जो अलग-अलग शेकिंग होती है दीवारों की, तो वो भी इसमें दिखाया गया। Wall A act as shear wall. तो ए है जो शियर वाल की तरह एक्ट करती है and wall B act as a flexural wall. ठीक है, wall B are subjected to overturning out of plane failure. तो जो दीवारें बी है हमारी उसमें आउट ऑफ plane failure होता है, बेंडिंग होती है और इसी को हम फ्लेक्सरल वॉल भी बोलते हैं। ठीक है, तो वॉल ए है उसको हमारा शियर और बेंडिंग एक्ट करता है। ठीक है, if the wall are tied together properly the shear and bending, अगर दीवारें अच्छी तरह से कनेक्टेड हो, प्रॉपरली कनेक्टेड हो, तो शियर और बेंडिंग उसको हम मिनिमाइज कर सकते हैं और जो हमारा स्ट्रक्चर है वो बॉक्स की तरह बिहेव करेगा। ठीक है, अलग-अलग पार्टिकल अलग-अलग कंपोनेंट में वो नहीं टूटेगा, एक पूरा बॉक्स की तरह बिहेव करेगा, जैसा कि पीछे हमने फिगर में देखा है। And thus the box action provides greater resistance to the horizontal loads. अब अगर उसमें कोई भी Connection failure ना हो, वो बॉक्स की तरह बिहेव करे, तो उसमें जो रेजिस्टेंस पावर है हॉरिजॉन्टल लोड्स को सहन करने की वो उसकी बढ़ जाती है। ठीक है, but if walls are not tied together properly then wall B will overturn and may cause collapse of the structure और बिल्डिंग। ठीक है, अगर प्रॉपरली कनेक्टेड ना हो तो हमारी जो दीवारें बी होंगी वो ओवरटर्न कर जाएँगी, यानी कि वो पलट जाएँगी। ठीक है, जिससे कि हमारा पूरा का पूरा स्ट्रक्चर फेल हो जाएगा। ठीक है, तो ये इसमें बताया गया है Connection failure का जो मेन फंडा है। ठीक है, जैसे आप इस फिगर में देख सकते हैं, इसमें Connection failure है और जो इसके दीवारें हैं वो चारों तरफ से अपना साथ अपना बॉन्डिंग को लूज कर चुकी हैं और ये दीवारें गिर चुकी हैं। अब आता है Diaphragm failure. Diaphragm failure क्या है, जैसे कि ये आप देख सकते हैं, ये है earthquake की डायरेक्शन, ये आप इसमें फिगर में भी देख सकते हैं earthquake की डायरेक्शन। इसकी वजह से और जो इनर्शिया फोर्स है उसकी वजह से ये जो स्लैब है, आरसीसी स्लैब या कंक्रीट स्लैब या कंक्रीट ब्लॉक स्लैब, ये इस डायरेक्शन में मूव करती है, ओके, और फिर वापस ये इस डायरेक्शन में आती है, ऐसे ये वाइब्रेट करती है। ठीक है, आगे पीछे वाइब्रेट करने की वजह से जो बॉन्डिंग होती है हमारी दीवारों में और रूफ में, छत में जो बॉन्डिंग होती है वो कमज़ोर हो सकती है और वहाँ से क्रैक आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये जो होता है हमारा failure, इसको हम Diaphragm failure बोलते हैं। ओके, Consider a building with a roof and wall subjected to earthquake. ठीक है, हमने एक बिल्डिंग को कंसिडर किया जिसमें दीवारें हैं, छतें हैं। The roof is subjected to earthquake force as shown in figure. जैसे कि फिगर में दिखाया गया है तो इस पर एक earthquake आया। The roof slab will transfer the earthquake force to the wall causing shear and bending in the horizontal plane. तो जो रूफ पे earthquake का फोर्स लगेगा तो वो उसको ट्रांसफ़र कर देगा दीवारों पे। ओके, जो भी उस पर शियरिंग एंड बेंडिंग लगेगा वो दीवारों पे उसको ट्रांसफ़र कर देगा। This action is called as diaphragm action. तो ये जो एक्शन है इसी को हम Diaphragm एक्शन बोलते हैं। Due to earthquake forces the failure cracks develop near the corner of the wall and may lead to separation of wall and in turn collapse of the building. Okay, तो इसी की वजह से वहाँ पे क्रैक्स डेवलप हो सकते हैं और हमारा जो स्ट्रक्चर है वो गिर सकता है, ठीक है, कोलैप्स हो सकता है। तो ये इसमें बताया गया है Diaphragm failure. ओके, नेक्स्ट चलते हैं failure due to opening of walls. ये देखिए ओपनिंग क्या होती है, जैसे डोर्स एंड विंडो फ्रेम्स, आपके जो एग्जॉस्ट फैन होते हैं या फिर कोई अलग से इसमें ओपनिंग हो, तो वो जो ओपनिंग होती है दीवारों में, तो उनकी वजह से कई बार क्रैक्स आते हैं। क्यों? क्योंकि अगर कोई दीवार कंप्लीट हो, उसमें कोई भी छेद ना हो, कोई भी ओपनिंग ना हो, कोई भी दीवार में दरवाज़ा या खिड़की लगाने का कोई भी ओपनिंग उसमें ना हो, तो उसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू जिसमें बीच में कोई ओपनिंग दी हो, ठीक है, क्योंकि वो ओपनिंग जो एरिया है वहाँ पे वो लोड उसको सहन नहीं कर पाएगा और उसमें क्रैक्स आ सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा ही इसमें बताया गया है। तो जिसमें ओपनिंग होती है दीवार में वो टूटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं एज़ कंपेयर टू जिसमें ओपनिंग नहीं होती। Okay, openings are necessary in building but it can not, but the location and size of opening in wall affect the performance of masonry building in earthquake. Okay, but जो ओपनिंग है उसकी लोकेशन और उसका साइज इस पे डिपेंड करता है कि earthquake आता है और कितना ज़्यादा उस पर डैमेज हो सकता है। Opening obstruct the flow of forces from one wall to another. Okay, opening क्या होती है, ये रास्ता रोक देता है जो फोर्स का ट्रांसफ़र होता है उसका रास्ता ये रोक देता है और इसी वजह से वहाँ पे क्रैक्स आ जाते हैं। जैसे ये जो दीवार आप देख सकते हैं, इसमें ऊपर से अगर earthquake का फोर्स नीचे ये ट्रांसफ़र होता आ रहा है, बट बीच में आ गई आपकी खिड़की, ठीक है, तो खिड़की आ गई तो ये जो फोर्स है ऊपर से आएगा तो ये बीच में से तो जाएगा नहीं और साइडों में से निकलने की कोशिश करता है, इसलिए यहाँ पे इतने सारे क्रैक्स आ चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा यहाँ पे क्रैक्स आ गए हैं। ऐसा ही हमारा इस फिगर में भी है, तो जहाँ पे openings हैं यहाँ पे कितने सारे क्रैक्स आए हैं, तो ये इसी वजह से हैं। ये पूरा का पूरा लोड अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पाते हैं और सारा लोड इनके बीच में से निकलने की कोशिश करता है, तो यहाँ पे क्रैक्स आ जाते हैं। This type of failure results in diagonal cracks, तो इसकी वजह से डायगोनल क्रैक्स आते हैं मैसनरी में, between opening and cracks at the level of opening also, ठीक है, सारी जगह पे ये क्रैक्स आ सकते हैं। Thus it is best to keep all opening small and away from the corner, ठीक है, तो ये एक बेस्ट तरीका है कि जितने भी openings हैं वो हम कॉर्नर के पास ना हो, ठीक है, और उसका साइज़ भी हम कम से कम रखें। तो ये एक बेस्ट तरीका है जिससे हम earthquake का इफेक्ट काफ़ी कम कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा failure, इसको बोलते हैं Pounding. ओके, Pounding का मतलब क्या है, ये देखिए, जब दो या दो से अधिक घर एक साथ है, जैसे एक घर ये है, एक बीच में घर है और एक ये साइड में घर है, तो इनका अलग-अलग लेवल है रूफ का, छतों का लेवल अलग-अलग है। तो ये जो बीच में घर है ये हाइट में छोटा है, ठीक है, और साइडों में ये दो घर हैं। जब earthquake आता है तो ये बिल्डिंग वाइब्रेट करते हैं ऐसे और ऐसे, बीच वाली भी वाइब्रेट करेगी इस डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में, ऐसे ऐसे ये हिलेंगे, ठीक है, हिलती जाएंगी, हिलती जाएंगी। तो हिलने के बाद ये एक दूसरे से टकराएंगी, ठीक है, ये बिल्डिंगें एक दूसरे से टकराएंगी और टकराने से यहाँ पे क्रैक्स आ जाते हैं। ये देखिए आप, ये क्रैक्स यहाँ पे डेवलप हो चुके हैं। इन क्रैक्स को बोलते हैं Pounding, ठीक है, समझ में आया। When roof of two different adjacent buildings are at different level, ठीक है, then during earthquake the brick work face hits against each other, ठीक है, earthquake में ये एक दूसरे को हिट करते हैं और इसी को Pounding बोलते हैं, ठीक है। It results into cracking of the walls, तो दीवारों में क्रैक्स आ जाते हैं Pounding की वजह से। तो ये इसमें बताया गया है Pounding. ओके, अब आता है non structural component failure. Non structural component क्या होते हैं? जो स्ट्रक्चर में ना हो, यानी कि अगर वो फेल हो भी जाए तो हमारे स्ट्रक्चर पे, हमारी बिल्डिंग पे जो स्ट्रेंथ है वो उसकी कम ना हो, ठीक है, इसी को बोलते हैं Non-structural component.
Non-structural जिसमें हम अगर डैमेज भी हो जाए तो भी हमारे स्ट्रक्चर पे इफेक्ट ना हो, उसकी स्ट्रेंथ ऐसे की ऐसी बनी रहे। ठीक है, अब जैसे Non-structural components ऐसे हम फिगर में देख सकते हैं, ये काफ़ी सारा सामान है, कबर्ड्स हैं, तो ये सारे भूकंप के आने से, earthquake के आने से गिर चुके हैं। ठीक है, इसके वाइब्रेशंस ये गिर चुके हैं, बट हमारा जो बिल्डिंग है एज it is खड़ी है, इसमें कोई भी डैमेज नहीं हुआ। तो ये सामान गिर भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, हमारा स्ट्रक्चर है, मेन बिल्डिंग है, वो नहीं गिरी तो काफ़ी हमारा पैसा बच चुका है और डैमेज ये बचा चुका है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फॉल सीलिंग्स है, ये भी नीचे गिर गई है, ये प्लास्टर है सीलिंग का, ये भी नीचे गिर चुका है। तो ये जो चीज़ें हैं जिससे स्ट्रक्चर के स्ट्रेंथ पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता, तो इसको बोलते हैं Non-structural components, और ये भी फेल होते हैं। जैसे falling of plaster from the walls and ceilings, okay, cracking and overturning of masonry parapets, roof chimneys and balconies. ठीक है, जो पैरापेट वॉल्स हैं, रूफ चिमनी है, बैल्कनीज हैं, तो वे कई बार ओवरटर्न पलट जाती हैं और उसमें क्रैक्स आ जाते हैं। बट ये तो हमारी सेकेंडरी चीज़ होती है, इसमें अगर कुछ डिफ़ॉल्ट भी हो, पैरापेट वॉल में कुछ खराबी, तो हम उसको किसी भी टाइम चेंज कर सकते हैं। हमारी स्ट्रेंथ पे, हमारे बिल्डिंग के स्ट्रेंथ पे इसका कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। Okay, cracking and overturning of partition wall. तो पार्टीशन वॉल क्या होती है, जो कि नॉन लोड बियरिंग वॉल होती है, उस पर कोई भी लोड नहीं होता। ठीक है, उसको हम मेनली एक रूम को दो पार्ट में डिवाइड करने के लिए यूज़ करते हैं, उसी को पार्टीशन वॉल बोलते हैं। तो उसको हम बीच में से हटा भी दें तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, उसमें अगर क्रैक्स आते हैं earthquake की वजह से तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ठीक है, तो वो भी हमारा एक Non-structural component है बिल्डिंग का। फिर है क्रैकिंग ऑफ ग्लास पेन्स। तो खिड़की या दरवाज़ों में जो ग्लास पेन्स लगे होते हैं वो कई बार क्रैक्स हो जाते हैं इन्हीं earthquake के शॉक की वजह से। ठीक है, तो वो भी हमारा एक Non-structural component है, क्योंकि कांच के टूटने से या गिर जाने से हमारे स्ट्रक्चरल की स्ट्रेंथ पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। ठीक है, फिर है falling of loosely placed adjacent overturning and cupboards. ठीक है, सॉरी ऑब्जेक्ट्स, ये loosely placed objects, overturning of cupboards etcetera. ठीक है, तो बिल्डिंग में जितने भी लूजली यानी कि ढीले पदार्थ रखे हुए हैं, जैसे वो हिलने पे गिर जाएं तो, और जैसे कबर्ड्स वगैरह हैं, अलमीरा वगैरह हैं, तो वो भी कई बार गिर जाती हैं, कई बार फ़ैन भी गिर जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें गिर सकती हैं earthquake आने पे, बट इससे हमारे जो मेन स्ट्रक्चर है, मेन बिल्डिंग है, मेन हमारा घर है, उसकी स्ट्रेंथ पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। तो ये हमारा होता है Non-structural component failure. ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। तो प्लीज़ आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और देखते रहिए मेरे चैनल CIVIL ENGINEERING CHAPTERWISE को। Thank you for watching, have a good day.